कैसे हैं आप सब लोग। कल आप लोगों के JK BANK का रिज़ल्ट आया है, जिसके बाद से बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस आ रहे हैं कि हम लोग मेंस की स्ट्रेटजी लेके आए। तो मेंस में आप लोगों का एक अलग से सेक्शन आप कह सकते हैं 25 मार्क्स का पेपर में होगा डिस्क्रिप्टिव का। तो डिस्क्रिप्टिव को किस तरीके से प्रिपेयर करें, आज आप लोगों को जो डर है मैं वो ये डर निकालने की कोशिश करूंगा 12 से 15 मिनट में। और अगर आप सिर्फ ये वीडियो भी एक देख के एग्जाम में जाएंगे तो आप डिस्क्रिप्टिव में 15 प्लस स्कोर करके आएंगे। हर एक वो बच्चा जिसको भी इस चीज़ का डर है या जो भी घबरा रहा है, तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे। मैं यहाँ पे कुछ टॉपिक्स भी आपके साथ डिस्कस करूँगा जो एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं या जिस तरह से एग्ज़ाम में चीज़ें पूछी जाती है। इसके साथ ही मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि किस फॉर्मेट में हमें लिखना होता है, क्योंकि फॉर्मेट के ही आधे मार्क्स होते हैं। तो चलिए बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो आपको पता है डिस्क्रिप्टिव में जो चीज़ें एग्जाम में पूछी जाती है वो आती है आपकी एसे और लेटर। अब ये दोनों चीज़ें आपकी टोटल 25 मार्क्स की होंगी, जिसमें आपको 30 मिनट्स मिलेंगे। जैसे ही आपका मेंस ख़त्म होगा बाकी पार्ट उसी दौरान आपका ये स्टार्ट हो जाएगा, तो बीच में गैप नहीं मिलेगा। तो पहली चीज़ तो ये। अब कितने वर्ड्स का ये आता है, तो कई बार ये 250 वर्ड्स का आपको ऐसे लिखने के लिए कहा जाता है और कई बार आपको 150 वर्ड्स का आपको लेटर लिखने के लिए कहा जाता है एग्जाम में। तो ये दो चीज़ों का काफ़ी सारे बच्चों को डर है कि किस तरह से हम लोगों ने कभी टाइपिंग नहीं की। तो 30 मिनट्स मोर देन सफिशिएंट होते हैं जिसमें आप लोग ये टाइप कर सकते हैं। आप लोगों को बस आराम से इसको टाइप करना है, ज़्यादा घबराना नहीं है। इसके साथ अब हम बात करेंगे यहाँ पे लेटर कितने तरह की होती है, एग्ज़ाम में कौन कौन सी पूछी जाती है। तो नॉर्मली आपको एग्ज़ाम में तीन लेटर्स दी जाएंगी, ए, बी और सी करके आपको दिए होंगे। उसमें जो ज़्यादातर चांसेस रहते हैं, ऐसा कोई फिक्स नहीं है, दो आपकी हो सकता है आपको फॉर्मल दिखे और एक आपको हो सकता है इनफॉर्मल लेटर देखने को मिले एग्ज़ाम में। अब यहाँ पे जो पेपर सेट करते हैं उन्हें भी पता है हर एक बच्चा, ज़रूरी नहीं है कि उनके स्किल्स बहुत ही अच्छे हों टाइपिंग के या लिखने के। तो आप लोगों के लिए एक लेटर ऐसी होगी ज़रूर जो हर कोई बच्चा लिख सकता है, जो आपकी इनफॉर्मल में आप कह सकते हैं। फॉर्मल में आपको इस तरह की लेटर दे दी जा सकती है कि आपकी चेकबुक गुम हो गई है, आपको मैनेजर को बोलना है कि उसको हॉट लिस्ट करें या फिर उसको ब्लॉक करें, या फिर आपको ये हो सकता है कि आपको किसी न्यूज़पेपर को लिखना है। इनफॉर्मल में आ सकता है कि आपको अपने भाई को बताना, ये मैं वो बता रहा हूँ जो मेरे को अभी तक एग्जाम्स में देखने को मिली है, कि आपको अपने भाई को बताना है कि चीज़ों को किस तरीके से इन्वेस्ट करना शुरू करें, उसकी नई जॉब लगी है। तो ये काफ़ी जनरल और बेसिक टॉपिक हैं जिस पे हर कोई बच्चा लिख सकता है और इसी तरीके से आपको एग्जाम में पूछी जाएगी। ऐसा नहीं होगा कि बहुत ही आउट ऑफ the box आपको कोई चीज़ पूछ ली जाए।
एक टॉपिक ऐसा होगा जिस पे हर कोई कर सकता है, तो इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप उसको आराम से लिखें। वर्ड जितने बोले गए हैं आपको बता दूं, ये भी कोई एक फिक्स्ड रूल नहीं है, लेकिन आप मान सकते हैं कि 10% तक का आप उसमें कर सकते हैं, ज़्यादा या कम। जैसे अगर आपको 150 लेटर्स बोले हैं तो 165 या फिर 135 तक आप लिख सकते हैं। कोशिश कीजिएगा टू बी प्रिसाइज, नॉर्मल जितनी चीज़ें बोली गई हैं उतना ही लिखें, ज़्यादा फालतू में चार सौ पाँच सौ लेटर्स की ये ना लिखे, कई बार हो सकता है कि आप पे बैकफायर भी कर जाए। अब बात करेंगे यहाँ पे फॉर्मल और इनफॉर्मल लेटर होती किस तरीके से है, या एग्जाम में इसको करने का क्या तरीका है, लिखना किस तरीके से है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ऐसे पे क्या आता है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे सबसे पहले फॉर्मल लेटर की, जो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा इस वीडियो के बाद 95% बच्चे ऐसे होंगे, अगर आप लोग मेंस दे रहे हैं आपको ये पूरा फॉर्मेट याद हो जाएगा। तो क्या चीज़ें हैं मैं आपको यहाँ पे पूरा आराम से इसको बताता हूँ। एक लाइन को आपको याद रखना है, वो लाइन क्या है मैं आपको बताता हूँ। वाड्रा, आप लोगों ने देखा होगा, नाम सुना होगा कभी, वाड्रा एसएसबी देगा, आपको ये याद रखनी है लाइन, और यहां से रिप्लाई आएगा ये नहीं देगा। मैं वापस से रिपीट करता हूं लाइन, ये आप देखें, वाड्रा एसएसबी देगा, ये देगा नहीं, ये नहीं देगा, आपको ये याद रखना है और आपकी फॉर्मल लेटर खत्म। आपको इसमें अगर आप सिर्फ इस फॉर्मेट में भी लिखाते हैं, आपको अगर ये 10 नंबर की भी आती है, आपको 4 नंबर पेपर में मिल जाएंगे। तो क्या है ये चीज़, अब मैं आपको बताता हूँ थोड़ा सा और डिटेल में। जो फॉर्मल लेटर आपका होता है, इसका जो फॉर्मेट है वो आपका 333 के ऊपर काम करता है। अब 333 क्या है, ये जो मैंने पहली चीज़ आपको बताई थी वाड्रा। अब ये वाड्रा क्या है, जो आपका डब्ल्यू ए है ये है आपका राइटर्स एड्रेस, यानी कि राइटर्स एड्रेस। आप लिख रहे हो लेटर, फॉर्मली आपको लिखनी है। फॉर एग्जांपल किसी न्यूज़पेपर को एक आर्टिकल अपना प्रिंट करवाने के लिए कि आपकी रोड में, आपके घर पे के बाहर जो स्ट्रीट लाइट है वो नहीं चल रही, उस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे राइटर्स एड्रेस। ये राइटर एड्रेस आपको मेंशन होगा पेपर में तो आप लिखेंगे, नहीं मेंशन होगा तो आप अपने अकॉर्डिंग ए बी सी या जिस भी तरीके से इसको लिख सकते हैं। उसके बाद आ जाती है आपकी डी से डेट। डेट जो भी आपके एग्जाम की होगी, मान लीजिए 27 दिसंबर को है तो 27 दिसंबर आप लिखेंगे। आर ए में आपका आ जाता है रिसीवर एड्रेस। तो सॉरी यहाँ पे मैंने राइटर एड्रेस बोला है, राइटर एड्रेस में आपको अपना एड्रेस लिखना है। कोशिश कीजिएगा कि आप इसमें कोई भी इस तरीके का हिंट ना दें, आप इसको ए बी सी करके या एक्स वाई जेड करके ही लिखें। रिसीवर एड्रेस हो गया जिसको भी आप ये चीज़ लिख रहे हैं, जैसे कि अगर सपोज आप द हिंदू को लिख रहे हैं तो वहाँ पे आप लोग लिख सकते हैं द हिंदू ऑफिस, जिस भी तरीके से आप लोग लिखना चाहते हैं। अगर आपको नहीं लिखना, वहाँ पे मेंशन नहीं है कि पर्टिकुलर किसको लिख रहे हैं, तो आप लोग उसमें भी वाई, अ, एक्स वाई जेड लिख सकते हैं, यहाँ पे ए बी सी लिख सकते हैं। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं, या इसमें आप एग्जामिनेशन हॉल भी लिख सकते हैं राइटर एड्रेस में। तो अब आई होप पहली तीन चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। वाड्रा, इसमें क्या आ गया आपका राइटर एड्रेस कि आप लिख रहे हैं, किसको लिख रहे हैं, वो आ गया आपका रिसीवर एड्रेस। डी से आपका आ गया डेट। अब तीसरी चीज़ क्या जो अब यहाँ पे सेकंड आप देख रहे हैं एसएसबी, मैंने आपको एसएसबी बताया। एसएसबी क्या होता है? अब एसएसबी में आपके जो पहला एस आता है ये होता है आपका, ये आ जाता है आपका सब्जेक्ट। सब्जेक्ट जो दूसरा एस है आपका वो आ जाती है आपकी सैल्यूटेशन, जो आप लोग देख लिखते हैं कभी रिस्पेक्टेड सर, रिस्पेक्टेड मैम, तो ये आपका आ जाता है सैल्यूटेशन में। और बी से आपकी आ जाती है बॉडी। अब यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा क्लियर करता हूँ। अब ये क्या है, यहाँ पे आप जब भी कोई चीज़ लिख रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि आपकी सपोज स्ट्रीट लाइट ख़राब है, आप लोगों को लिखना है न्यूज़पेपर में कि इस पे अपने, अ, पेपर पे आर्टिकल लिखें, तो जो आप सब्जेक्ट लिखेंगे वो बहुत ही छोटा होना चाहिए, ज़्यादा उसमें डिटेल नहीं होनी चाहिए, लिमिटेड होना चाहिए, अ, कि ताकि जो भी आप चीज़ लिख रहे हैं वो आपके सब्जेक्ट में मेंशन हो जाए। अ, जैसे कि अगर हम लिख रहे हैं, जो मैंने आपको बताया repair of street light, simple इतना सा लिखना है, लिमिटेड रखनी है चीज़ों को, ज़्यादा नहीं लिखना है, इतना फ़र्क नहीं पड़ता। सैल्यूटेशन में आ गया रिस्पेक्टेड सर मैम, और बी से आ गई आपकी बॉडी। बॉडी में क्या होगा, जो चीज़ आपको लिखनी है, मान लीजिए अगर आपकी लेटर आई है कि अपने बैंक मैनेजर को लिखे आपकी पासबुक, अ, या आपकी चेकबुक गुम हो गई है, उसको ब्लॉक करने के लिए, तो इसमें सब्जेक्ट क्या लिखेंगे आप, इसमें आप सब्जेक्ट लिखेंगे, आपको सिंपल लिखना है प्लीज, अ, ब्लॉक चेक बुक, सिर्फ लिमिटेड। उसके बाद सैल्यूटेशन, रिस्पेक्टेड सर मैम जो भी, उसके बाद बॉडी में आपको क्या लिखना है, अ, कि मेरे पास चेकबुक थी, अकाउंट नंबर ये, अ, गुम हो गई है। उसके बाद आपको बस सिर्फ ये लिखना है कि प्लीज़ इसको आप ब्लॉक करें। 150 वर्ड्स आपको बोले हैं अगर लेटर में, तो ये इतने में कवर आपका हो जाएगा, ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं जाना, वर्ड्स आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज का यूज़ करें, वोकैब आपकी बिल्कुल सिंपल होगी तो बहुत अच्छा रहेगा। बिल्कुल ऐसे वर्ड यूज़ करें जो कि बहुत ही हाई फाई, वो भी आपको ज़रूरी नहीं है, तो जो आपको डर है इस चीज़ का वो आपका निकल जाएगा। तीसरे पार्ट में आता है ये नहीं देगा, वाड्रा एसएसबी देगा, ये नहीं देगा। अब ये नहीं, ये नहीं देगा क्या है, यहाँ पे आप लोग जो लिखते हैं जो भी अपना यूअर्स ऑबिडेंटली फेथफुली जो भी आपके अकॉर्डिंग होगा वहाँ पे, उसके बाद आ जाता है आपका नाम और उसके बाद आ जाती है आपकी डेजिग्नेशन। डेजिग्नेशन में आप लिखेंगे कि आप क्या है, कौन से पोस्ट पे है, क्या करते हैं, क्या नहीं, तो ये आपका सारा आ जाता है फॉर्मल लेटर में। आई होप आपको ये चीज़ समझ आई होगी। वाड्रा एसएसबी देगा, ये नहीं देगा। तो ये आपका फॉर्मेट चलता है थ्री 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 का। अब अगर मैं बात करूं इनफॉर्मल में क्या फ़र्क पड़ता है इससे, इनफॉर्मल आपका आ जाता है टू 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 के फॉर्मेट पे। अब ये यहाँ पे इस तरीके में क्या चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ पे आपको मैं बताऊं कि अगर आप सपोज किसी को लेटर लिख रहे हैं या आप लोग कोशिश करें कि किसी को आप बात करें तो क्या करेंगे आप। आप अगर मान लीजिए इनफॉर्मल में आ गया कि आपको अपने भाई को लेटर लिखनी है कि आपको पैसे चाहिए थोड़े से, या आपको अपने भाई को लिखना है सेम वही जो पेपर में आई है कि अब आपकी जॉब लग चुकी है तो पैसे इन्वेस्ट करना शुरू करें, तो अब ये चीज़ें आप कैसे लिखेंगे। यहाँ पे आपको क्या करना है, रिसीवर एड्रेस नहीं लिखना है लेटर के बीच में, क्योंकि ऑब्वियस अगर आप किसी को दे रहे हैं लेटर तो उसका जो एड्रेस है वो ऑलरेडी मेंशन होगा, उनको आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। आपको राइटर एड्रेस लिखना है और क्या लिखना है यहाँ पे, डेट। वहीं नेक्स्ट लाइन में अब यहाँ पे, अब आप अगर अपने घर पे लिख रहे हैं लेटर कि आपको पैसे चाहिए थोड़े से, तो आप सब्जेक्ट तो लिखेंगे नहीं, प्लीज़ गिव सम मनी ऐसे करके तो आप लिखेंगे नहीं। घर पे अगर आप इनफॉर्मल का मतलब क्या है कि आप फॉर्मली बात नहीं करें, इनफॉर्मल तरीके से अपने घर पे जिस तरीके से आप बात करते हैं। तो अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ करूँ अगर सैल्यूटेशन की, तो आप इस तरीके से तो लिखेंगे डियर भाई या फिर जो भी ये लिखना है आपको। आपको यहाँ पे सब्जेक्ट लिखने की ज़रूरत नहीं होती इनफॉर्मल में, और आपको फिर बॉडी में वो चीज़ें लिख देनी है। अब यहाँ पे क्या है, जो तीसरा जो है हमारा part, yours loving yours faithfully, इस तरीके से चीज़ें लिखने के बाद नाम और ये जो डेजिग्नेशन है ये नहीं लिखना। अब आप अगर अपने घर पे लेटर भेज रहे हैं तो ऐसे तो लिखेंगे नहीं your Sumit Puri probationary officer या फिर इनकम टैक्स ऑफिसर, इस तरीके से तो आप लिखेंगे नहीं। तो नॉर्मल जिस तरीके से आप घर पे बात करते हैं या इनफॉर्मल तरीके से, उस तरीके से बात करनी है और काफ़ी ईजी है, इसमें आप डरे नहीं। अगर आप फॉर्मेट ही ये लिख के आ जाते हैं तो आपको चार नंबर सिर्फ फॉर्मेट के मिल जाएंगे दस में से। तो ये आपको एक चीज़ मैंने बतानी थी जिन लोगों को डर था। टॉपिक किस तरीके से आते हैं, तो टॉपिक मैंने आपको ऑलरेडी हिंट दे दिया है। हो सकता है आपको मैनेजर को लिखने के लिए आ जाए कि चेकबुक ब्लॉक करें, या हो सकता है आपको किसी न्यूज़पेपर को आ जाए कि आप उसको लिखें कि हमारी स्ट्रीट में काफ़ी वो है कि कोई कूड़ा करकट छोड़ जाता है। ये ये बेसिक टॉपिक होंगे, जनरल टॉपिक है। इनफॉर्मल में आपको इस तरीके से हो सकता है कि आपको होगा कि अपने घर पे करें, या आप किसी बड़े को बोले कि पैसे की ज़रूरत है, या फिर अपने पैसे को इन्वेस्ट करना शुरू करें, बैंक अकाउंट खोलें। तो ये इनफॉर्मल काफ़ी बेसिक होगा, हर कोई लिख सकेगा, इस तरीके का टॉपिक होगा, घबराएं बिल्कुल भी नहीं।
अब यहाँ पे बात करते हैं हम लोग, ये एक चीज़ को आप लोग देख लीजिए, इसका पीडीएफ मैं आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे दे दूंगा। राइटर्स एड्रेस होता है, date, receiver address, subject, salutation. और यहाँ पे एक और चीज़, आप लोग अगर चाहें तो ये आप दोनों उल्टा कर सकते हैं, इसका कोई फिक्स ज़रूरी नहीं है कि आपको सब्जेक्ट पहले ही लिखना है, सैल्यूटेशन बाद में ही। तो ये आप लोग अपने अकॉर्डिंग भी देख सकते हैं। अगर आपको नहीं याद आएगा कि कौन सा इस पहले लिखना है तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। और ये आपका सारा यहाँ पे आई होप आपको समझ आ गया हो। अब बात करते हैं यहाँ पे ऐसे की। ऐसे आपको 250 वर्ड का लिखना है, बहुत सिंपल तरीके से आपको लिखना है। 250 वर्ड्स बहुत ही कम होते हैं। तीन पार्ट में आपको अपना ऐसे डिवाइड करना है। क्या होंगे वो तीन? इंट्रोडक्शन पहला पार्ट। इंट्रोडक्शन में आपको, मेरे को याद है जब मैंने पहला पेपर दिया था तब वहाँ पे जो टॉपिक था वो था वैल्यू ऑफ टाइम। दोबारा से तीन ऐसे होंगे, एक ऐसे ऐसा होगा ही होगा जो हर कोई लिख सकेगा, बिल्कुल जनरल सा टॉपिक होगा। अब इंपॉर्टेंस ऑफ टाइम की अगर मैं बात करूं तो इंपॉर्टेंस ऑफ टाइम के ऊपर हर कोई बच्चा लिख सकता है आराम से। अगर आप पाँच से छः मिनट सोचेंगे भी तब भी आपको सारी चीज़ें आ जाएंगी। इंट्रोडक्शन में क्या लिखना है? इंट्रोडक्शन में आपको पहले लिखना है कि जो आपका टॉपिक है वो है क्या, उसके बारे में आपको उसके बारे में बात करनी है। सेकंड पैराग्राफ में आपको लिखना है बॉडी। बॉडी में आपको क्या लिखना है? बॉडी में आपको थोड़ी सी एडवांटेजेस बतानी है, थोड़ी सी डिसएडवांटेजेस बतानी है। ऐसा तो है नहीं कि हर एक चीज़ की एडवांटेजेस ही हो। अगर आपको कल को पूछ लिया जाए, एक बिटकॉइन पे भी आया हुआ है ऐसे, तो अगर आपको नॉलेज है तो आप उसको अटेम्प्ट करें, नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इजी टॉपिक उठा के उस पर लिखना शुरू कर दें। एडवांटेजेस बताएं, डिसएडवांटेजेस बताएं। और जो लास्ट पार्ट आता है आपका कंक्लूजन, कंक्लूजन में आप लोग वो चीज़ें बोलें जिस पे आप स्टैंड करते हैं। अगर आप एडवांटेजेस के बारे में फेवर में हैं कि ये चीज़ होनी चाहिए तो एडवांटेजेस को ही स्ट्रेस दे के ख़त्म करें, डिसएडवांटेजेस पे है तो डिसएडवांटेज को ही लिख के ख़त्म करें। तो ये आपको एक पूरा जो है ढाई सौ जो बोले गए हैं लिखने के लिए, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, बहुत ही जल्दी ये हो जाता है, बस आराम से करें। पंद्रह नंबर तक इसमें हर कोई आसानी से स्कोर कर सकता है, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिन लोगों का ये नहीं हुआ है क्वालिफाई पीओ मेंस, और आप लोगों को मैं बता दूं, आप लोगों को डरने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग बैंकिंग एसोसिएट के लिए अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें। आपका एग्ज़ाम बहुत ही जल्द होगा, सत्ताईस को ये ख़त्म है, एक को आपका वो स्टार्ट है, तो ये चीज़ें आप लोग करें। और ऑलिव बोर्ड पे आपको मैंने बता दिया है क्रैश कोर्स अवेलेबल है, आप वो कर सकते हैं। पीओ मेंस का अब हम लोग एक मॉक देंगे, मैं आपको बता दूंगा कब देंगे, तो उसका एनालिसिस भी मैं लेके आ जाऊंगा। और हमारे एंड से कोशिश रहेगी कि मैं जीए के भी थोड़े से लेक्चर्स आपको प्रोवाइड कर दूं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। Okay guys, bye bye, take care, all the best.